और राहुल गांदी की पेशी पार इस वक्त की बड़ी ख़बर आ रही है अकेलेवे राहुल गांदी से लगातार E.D. के अधिकारी पूस्ताच कर रहे हैं और राहुल गांदी को वकील साथ ले जाने की इजाज़त नहीं दी गई है असिस्टेंट डारेक्टर रैंक के अधिकारी राहूल गांधी से लगातार पूच्टाच कर रहे हैं और सवा ग्यारा बजे से लेकर अब लगभग सवा एक होने जा रहे हैं पिष्टे तक्रीबन दो घंटे से राहूल गांधी से एडी के अधिकारी पुछताच कर रहे हैं तो देखिए और एडी सोर्सेस के हवाले से वो तमाम एहम सवाल हम आपको दिखाने जा रहे हैं अब जिनका सामना राहूल गांधी इस वक्त कर रहे हैं आपके पास कितने बैंक अकाउंट हैं और अकाउंट डिटेल से रिलेटेड जानकारियां जो हैं वो मांगी गई है किस-کिस बैंक के अकाउंट हैं ये पूछा गया है यंग इंडिया लिमिटेट कब बनाई गई कितने रुपय में कंपनी खड़ी की गई ये सवाल पूछा जाएगा यंग इंडिया में कितने डारेक्टर्स थे और उनकी कितनी हिस्सेदारी थी यंग इंडिया लिमिटेड किस चीज में डील करती है दरसल कंपनी का प्रोफाइल क्या है ये भी जानने की कोशिश की जाएगी तो तमाम सवाल लगातार ग्रैफिक्स के जरीए हम आपको दिखा रहे हैं जिनका सामना आज राहूल गांधी को करना होगा जितेंदर शर्मा हमारे सयोगी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जितेंदर थोड़ी देर पहले सोर्सेस के अवाले से ये खबर भी सामने आई कि कुछ ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब राहूल गांधी के पास नहीं है और क्या अपडेट एडी सोर्सेस के जरीए सामने आ जवाब कर रहे और राहूं गांधी इस वक्त कमरी के अंदर अधिकारियों के तामने अफेने मौजू जाता क्यून्का नोयर की तरफ से कोशिश की गई थी कि इस खोशनिंग के दोरान वह भी राहूल गांधी के साथ जाठ जहांपर हो रही हैं जिसकमरी के अंदर वहाँ तरीके के और किस तरीके से उन्हें हत्याने का काम किया गया था और ये जो स्वामित्व है ये किस-किस के पास मौझूद है साथी डोटेक्स एक कंपनी है मर्चंडाइज लिमिटिड कलकत्ता की उस कंपनी के जरीए राहूल गांधी के अकौन में कुछ पैसे भी गए थे बताया जाता है ऐसा आरोप लगाया जा रहा है खुद इसमिर्ती राणी ने भी इस सवाल खड़ा किया कि आकिरकार डोटेक्स मर्चंडाइज लिमिटिड का राहूल गांधी से क्या कनेक्शन है राहूल गांधी इस बार में पूछता अच की जाए तो ये जो कंपनी है इस कंपनी किसे राहूल गांधी का क्या संबंद है इस बारे में भी राहूल गांधी से सवाल जवाब किये जा रहे हैं लेकिन सबसे हरानी की बात यह कि इन सवालों का राहूल गांधी के पास कोई सीधा और इस्पष्ट जवाब नहीं है झाल